नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग यहाँ पर जिस वैकेंसी का बात करने वाले हैं, या वैकेंसी आपका DIGITAL SHIKSHA & ROJGAR VIKAS SANSTHAN की तरफ से आया हुआ है। एक एक करके हम लोग इसमें बात करेंगे। ऑनलाइन यह जो फॉर्म होने वाला है वह ऑनलाइन फॉर्म होने वाला है, उसके बारे में बात करेंगे। फिर इसमें जो एडवर्टाइजमेंट आया हुआ है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, कौन-कौन सा पोस्ट के लिए आया है और आप इसे ऑनलाइन कब तक कर सकते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे आप तक नए-नए वैकेंसी के अपडेट्स जो है बिल्कुल फ्री में जाते रहेंगे। तो अगर आपको ऑनलाइन करना है इस फॉर्म को, अगर आप एलिजिबल हैं तो यहाँ पे क्लिक करना होगा आपको, यहाँ से आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से जा कर के आप इसे ओपन कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंड में है व्यू प्रेस नोट, जो प्रेस में जो दिया गया था, यह जो संस्था है आपका DIGITAL SHIKSHA & ROJGAR VIKAS SANSTHAN उसके द्वारा, तो यहाँ पर प्रेस नोट मिल जाएगा आपको। वहीं यहाँ पर आपका जो एडवर्टाइजमेंट है उसे आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, डिटेल से जान सकते हैं। चलिए इस पर हम लोग क्लिक कर लेते हैं और देखते हैं क्या कुछ वैकेंसी निकल करके आया हुआ है। तो यह ओपन हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसमें जो आपका डेट दिया गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन करने का, वह आपका ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस से ले करके आपका बीस चार दो हज़ार बाईस तक दिया गया है। बीस चार दो हज़ार बाईस तक आपका आप इसे ऑनलाइन कर सकते हैं। वहीं जनरल एग्ज़ाम जो आपका होने वाला है वह आपका, उसका भी डेट मेंशन किया गया है, अगस्त में होगा आपका। और आपका रिजल्ट जो आएगा वह सितंबर तक आ जाएगा, सितंबर तक आपका रिजल्ट जो है वह आ जाएगा। यहाँ पे इसका नोटिफिकेशन नंबर भी आपको मिल जाएगा, कब प्रकाशन हुआ है आप देख सकते हैं, डेट भी दिया गया है। उसके बाद जो आपका यहाँ पर पोस्ट निकल करके आया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पोस्ट है वह Assistant Rural Development Officer का पोस्ट है। यहाँ पे जो आपका इसमें जो लगने वाला है क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, प्लस टू आपका इंटर होगा।
वहीं आपका एज जो होगा, एज जो क्या होना चाहिए तो 18 से 40 वर्ष आपका एज होना चाहिए इसके बीच में। यह जो है every state and district officer के लिए, सभी डिस्ट्रिक्ट और स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के ऑफिसर के लिए है। इसमें देखिए आपका पे स्केल जो है क्या होने वाला है, आपको यहाँ मेंशन किया गया है, आप देख सकते हैं। यह जो फॉर्म है हम लोग जान रहे हैं कि ऑनलाइन फॉर्म है यह, तो कैंडिडेट के लिए कुछ यहाँ पे नोट में दिए गए हैं। आपका डेट ऑफ बर्थ जो कट ऑफ माना जाएगा यहाँ पे एक आठ दो हज़ार बाईस से माना जाएगा। तो यह सब डिटेल से आपको मिल जाएगा, यहाँ पे दिए हुए हैं। अब यहाँ पर आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ बनाया गया है आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका मेंशन किया गया है एग्ज़ाम सेंटर कहाँ बनाया गया है आपका। इधर देखिए पटना भी है, रांची भी है आपका, और काफ़ी जगह एग्ज़ाम सेंटर बनाया गया है। आप देख सकते हैं आपका नज़दीक जो भी होगा तो वहाँ पर जा कर के आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसमें फ़ी भी लगने वाला है, आपको देख सकते हैं यहाँ पर आपका फ़ी जो होगा पाँच सौ रुपया जनरल ओबीसी के लिए होगा और आपका तीन सौ पचास रुपया S C S T P W D candidate के लिए होगा। आपका जो एग्ज़ाम होगा पार्ट वन में आपका जनरल स्टडी होगा, क्वेश्चन जो उसमें रहेगा तीस रहेगा और मार्क्स जो रहेगा आपका साठ रहेगा, साठ नंबर का होगा। वहीं पार्ट बी में जनरल नॉलेज का होगा, आप देख सकते हैं क्वेश्चन का नंबर तीस और इसमें भी नंबर जो होगा आपका अंक जो होगा साठ होगा। फिर आपका सी नंबर में आपका जो है वह मैथ्स और इंग्लिश का रहेगा, ट्वेंटी फाइव मार्क क्वेश्चन का फिफ्टी मार्क्स का। वहीं डी नंबर में रूरल इंडिया से क्वेश्चन रहेगा, पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे इसमें और थर्टी मार्क्स का होगा। और समय आपको जो दिया जाएगा वह आप देख सकते हैं नब्बे मिनट आपका होगा। आपका इसमें नेगेटिव मार्किंग वगैरह भी आपका होने वाला है, यहाँ मेंशन किया गया है। क्वालिफाई करने के लिए कम से कम आपको चालीस परसेंट आपको लाना ही होगा। तो ये और कुछ जो कैंडिडेट के लिए है यहाँ पे दिए गए हैं, मेंशन किए गए हैं। How to apply, आपको अप्लाई कैसे करना है तो इसके लिए हम लोग पहले देख चुके हैं और यहाँ भी दिया गया है, मेंशन किया गया है। आप यहाँ पे जो दी गई वेबसाइट है उस पर जा कर के आप क्लिक करना है। उसके बाद उसको क्या है आपको ऑनलाइन अप्लाई में जाना है, फिर वहाँ से आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना है, फिर लास्ट में आपको सबमिट कर देना है और फी वगैरह भी पे करना है, तभी आपका कंप्लीट आपका फॉर्म को माना जाएगा।
मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ कुछ डिटेल से दिए गए हैं, अगर आप योग्यता रखते हैं तो इसे आप देख सकते हैं डिटेल से। तो यहाँ पर हम लोगों ने जो आपका वैकेंसी आया हुआ है institute of digital education and employment development की तरफ से, वह वैकेंसी को हम लोगों ने देखा। ओके, thank you. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।